हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class 12th chemistry organic chemistry शुरू कर चुका हूं, जिसमें chapter-10 का हैलो एल्केन और हैलो एरीन है। आज मैं हैलो एल्केन का सामान्य परिचय बताऊंगा। इस चैप्टर में क्या है, हैलो एल्केन की बनाने की विधियां, हैलो एल्केन के हैलो एल्केन के रासायनिक गुण, इसी प्रकार हैलो एरीन की बनाने की विधियां और हैलो एरीन की रासायनिक गुण, ये मुख्य टॉपिक है। इसके साथ इसमें ही कार्बनिक यौगिक हैं जैसे iodoform, chloroform, freon, DDT, benzene hexachloride, है ना, ये मुख्य रूप से टॉपिक हैं जिनको आपको क्रम क्रम से, है ना, एक एक करके सारी वीडियो उपलब्ध कराऊंगा। ठीक है, तो organic Chemistry आप लोगों का शुरू हो चुका है, तो प्लीज़ आप सबको शेयर कर देना और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही प्लेलिस्ट विजिट कर लेना। प्लेलिस्ट में क्या होगा कि आपको क्रम से वीडियो मिल जाएंगे, है ना, पुराने वीडियो भी यदि आपने नहीं देखा वहाँ से मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं स्टूडेंट हैलो एल्केन है क्या। और हैलो एल्केन देखिए, हैलो एल्केन हैलो एरीन दो भाग में इसको डिवाइड करेंगे। पहले हैलो एल्केन समझेंगे, तो आज का यह टॉपिक है हैलो एल्केन का सामान्य परिचय। तो सबसे पहले हैलो एल्केन की परिभाषा समझें। एल्केन के एक या अधिक हाइड्रोजन परमाणु को उतने ही हैलोजन परमाणुओं से विस्थापित करने पर प्राप्त यौगिक को हैलो एल्केन कहते हैं। मतलब एल्केन समूह आपके पास है, एल्केन समूह में से हम स्टूडेंट जितना हाइड्रोजन हटाकर, है ना, क्या करेंगे, हैलोजन तत्व जोड़ेंगे तो हमें एक प्रकार का यौगिक मिलेगा जिसे हम हैलो एल्केन कहेंगे। क्या कहेंगे, हैलो एल्केन कहेंगे। क्लियर, इतना क्लियर हो गया। हैलो एल्केन का समान परिचय है आर एक्स, मतलब समान सूत्र स्टूडेंट। Are क्या है, एल्किल समूह है, आर क्या है, एल्किल समूह, और एक्स क्या है, हैलोजन समूह। आर यानी एल्किल, एल्केन से एक हाइड्रोजन निकलने के बाद एल्किल समूह प्राप्त होता है। चलिए कुछ सामान्य परिचय, जैसे मैं कह दूं एल्केन, एल्केन का फार्मूला आप लोग बताओगे क्योंकि आज हैलो एल्केन का ही सामान्य परिचय करना है। तो एल्केन का आपको फार्मूला पता होना चाहिए C N H two N plus two, ठीक है, ये किसका है, एल्केन का। इसमें से जब एक हाइड्रोजन निकल जाता है प्यारे भाइयों तो बनता है एल्किल। क्या बनता है, एल्किल। तो C N H two N plus one हो जाएगा। ये क्या है, एल्किल है। ये क्या है, एल्किल। तो जब एल्केन से एक हाइड्रोजन निकल जाता है तो एल्किल समूह प्राप्त होता है। इतना क्लियर। अब इसमें कार्बन की संख्या के आधार पर नामनक्लेचर भी बनना चाहिए। तो कार्बन की संख्या के आधार पर जब कार्बन की संख्या कितनी होती है, एक, तो उसे कहते हैं मेथ, ठीक है। जब होती है दो तो उसे कहते हैं एथ, है ना। जब कार्बन की संख्या होता है तीन तो उसे कहते हैं प्रोप, जब कार्बन की संख्या चार होता है तो उसे कहते हैं ब्यूट, है ना। जब कार्बन की संख्या पाँच होता है तो उसे कहते हैं पेंट। जब कार्बन की संख्या छः होता है स्टूडेंट उसे कहते हैं हेक्स। जब कार्बन की संख्या सात होता है उसे कहते हैं हेप्ट। जब कार्बन की संख्या आठ होता है तो उसे कहते हैं ऑक्ट। जब कार्बन की संख्या नौ होता है तो उसे कहते हैं नॉन। और जब दस होता है स्टूडेंट उसे कहते हैं डेक। ठीक है, इतना क्लियर हो गया। देखिएगा पूरा कंप्लीट कर रहा हूं। मिथ से बनता है मीथेन, मिथ से बनता है मीथेन, एथ से बनता है एथेन, है ना, प्रोप से बनता है प्रोपेन। इसी प्रकार स्टूडेंट कह दूं तो ब्यूट से बनता है ब्यूटेन। आगे आप करते करते जाओ, पेंट से बनता है पेंटेन, ठीक है, और इसके बाद हेक्स से बनता है हेक्सेन। इसका सूत्र कैसे निकालोगे, जब एक एन का मान एक रखोगे तो एक हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा सी एच फोर, ठीक है। जब दो रखोगे स्टूडेंट तो कितना हो जाएगा सी टू एच, देखिए दो दूनी चार दो छः। फिर जब आप तीन रखोगे तो सी थ्री, तीन दूना छः दो आठ, एच एट हो गया। ब्यूटेन यानी आपके पास कितने कार्बन, चार, तो सी फोर चार दूना आठ हो जाएगा, आठ दो दस, है ना, तो एच कितना हो गया दस, ये ब्यूटेन का हो गया। पेंटेन तो सी फाइव दुगुना कर दो और दो जोड़ दो बारह। हेक्सेन तो सी सिक्स और दुगुना कर दो और दो जोड़ दो तो चौदह हो गया। तो ये स्टूडेंट क्या बन गया, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane. अब इन्हीं से बनता है स्टूडेंट क्या, आपका यौगिक एल्किल मूलक, है ना। एल्किल मतलब एक आपका हाइड्रोजन निकल जाए। जैसे देखिएगा मैं मान के चलता हूँ ये आपके पास प्रोपेन है सी थ्री एच एट, ठीक है, इसमें से यदि एक हाइड्रोजन निकाल दो तो क्या बनता है student, C three H seven बनेगा, बनेगा कि नहीं बनेगा, हाँ सिंगल बॉन्ड हो गया। अब इसमें हमको क्लोरीन जोड़ देना है तो ये क्लोरीन जुड़ गया, क्लोरीन जुड़ गया मतलब ये एल्किल मूलक था और ये आपका कौन सा हैलोजन, तो एल्किल हैलाइड बन गया। क्या है स्टूडेंट, हैलो एल्केन या एल्किल हैलाइड, समझ पा रहे हैं, हैलो एल्केन या एल्किल हैलाइड। तो इसी प्रकार से आप बहुत सारे यौगिक बना सकते हैं। जैसे मैं स्टूडेंट कहता हूं कि यहाँ पर एक आपके पास फार्मूला है कि यहाँ पर है सी फोर एच आपके पास नाइन है और इसमें आयोडीन जुड़ा हुआ है। इसका नामकरण यदि आपसे पूछा जाए तो आप सिंपल तरीके से बता सकते हो कि ये चार कार्बन का है तो चार कार्बन कहते हैं ब्यूटेन, ब्यूटेन से एक हाइड्रोजन निकल गया तो ब्यूटिल, तो ब्यूटिल कर दिया आपने, और आयोडीन है तो ब्यूटिल आयोडाइड। क्या हो गया student, butyl iodide, butyl iodide हो गया, ठीक है। या इसका आईयूपीएसी नामकरण कहोगे तो आयोडो, आयोडोब्यूटेन, आयोडोब्यूटेन हो गया। ये सब इलेवेंथ क्लास में आप विधिवत बखूबी से पढ़ाई किए हैं, ठीक है, क्लियर इतना। तो ये हो गया हैलो एल्केन, मतलब एल्केन समूह से आप बराबर मात्रा में हाइड्रोजन विस्थापित करके बराबर मात्रा में जब हैलोजन तत्व जोड़ देते हैं तो जो यौगिक प्राप्त होता है उसे कहते हैं हैलो एल्केन। क्या कहते हैं प्यारे स्टूडेंट? तो हैलो एल्केन। तो हैलो एल्केन का तो डेफिनेशन आप समझ गए होंगे कि एल्केन में से एक या एक से अधिक हाइड्रोजन हटाकर उतने ही परमाणु जब हैलोजन जोड़ दिया जाता है या विस्थापित कर दिया जाता है तो उसके विस्थापन से जो यौगिक प्राप्त होता है उसे कहते हैं हैलो एल्केन। क्या कहते हैं स्टूडेंट? हैलो एल्केन। तो आपका हैलो एल्केन कंप्लीट हो गया कि उसे कहते हैं क्या है, हैलो एल्केन। क्लियर, ये हो गया हैलो एल्केन। अब हैलो एल्केन को दो भागों में बांटा गया है। दो भागों में वो कैसे? पहला आपका हैलो एल्केन है स्टूडेंट, पहला आपका mono halo alkane, mono halo mono halo alkane, और दूसरा है आपका पॉली हैलो हैलो एल्केन। तो दो भाग कौन कौन से हो गए, एक मोनो हैलो एल्केन और दूसरा पॉली हैलो एल्केन। अब यहां पर मोनो का मतलब ये होता है स्टूडेंट, मोनो का मतलब सिंगल। जब एक एल्केन, सॉरी, एक आपका हैलोजन तत्व जुड़ा रहता है उसे मोनो हैलो एल्केन कहेंगे। क्या? एक हैलोजन तत्व किसी भी एल्केन के साथ जब एक आपका हैलोजन तत्व जुड़ा होगा उसे हम मोनो हैलो एल्केन कहते हैं। इसके बाद जब एक से अधिक हैलोजन तत्व जुड़ा रहेगा स्टूडेंट उसे हम कहेंगे पॉली हैलो एल्केन। चीजें क्लियर है? जब एक ही हैलोजन तत्व जुड़ा हो उसे हम मोनो हैलो एल्केन कहते हैं, और जब एक से अधिक हैलोजन तत्व जुड़ा हो उसे हम पॉली हैलो एल्केन कहते हैं। अब इस पॉली हैलो एल्केन को तीन भागों में बांटा गया है। तीन भागों में, जब एक जुड़ा हो, है ना, जब दो जुड़ा हो और तीन जुड़ा हो, ठीक है। क्या सॉरी, एक को तो मोनो कहते हैं, दूसरे को जब दो जुड़ा हो तो di, di halo alkane. Sorry, ये मैंने क्या कहा, दो जुड़ा हो, एक को तो मोनो कहेंगे, एक को क्या कहेंगे मोनो। जब दो जुड़ा हो तो डाई, जब तीन जुड़ा हो तो ट्राई हैलो एल्केन, हैलो एल्केन। अब इसमें से एक आपके पास क्वेश्चन जरूर उठता होगा, यदि उठ रहा होगा तो देखिएगा क्या, थोड़ा समझने की कोशिश करें। आप यहां पर सोच और समझ सकते हैं कि यहां पर एक जुड़ा तो मोनो, दो जुड़ा तो डाई, तीन जुड़ा तो ट्राई, चार जुड़ा टेट्रा। अब क्या और भी जुड़ जाए, एक जुड़ा तो मोनो, दो जुड़ा तो डाई, ट्राई, टेट्रा, अच्छा पेंटा भी तो हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। क्यों? क्योंकि कार्बन की जो वैलेंसी है वो चार से अधिक नहीं होती। कार्बन की जो क्षमता है चार बंध बनाने की, मतलब चार से ज्यादा कार्बन कभी भी किसी भी तत्व को जोड़ नहीं सकता। मतलब चार इलेक्ट्रॉन ले ही सकता है और चार बंध ही बना सकता है, चार से ज्यादा कभी बना ही नहीं सकता प्यारे भाइयों। इसलिए कार्बन की वैलेंसी केवल कितनी होती है, प्लस फोर। चीजें क्लियर है स्टूडेंट, समझ गए? इसलिए कार्बन के साथ केवल केवल चार हाइड्रोजन तत्व ही जुड़ सकते हैं, इससे ज्यादा कभी जुड़ ही नहीं सकता।
क्लियर? इतना समझ गए ना? अब मैं सभी का एक एक एग्जाम्पल भी बता देता हूं ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो। जैसे आपने पढ़ा student C H four, C H four इस मेथेन को आपने पढ़ लिया, पढ़ लिया ना। अब जिस, जब इसमें से एक हाइड्रोजन निकाल दें, एक हाइड्रोजन निकाल दें, देखिएगा माइनस एच कर दें और प्लस सी एल कर दें, तो यहां पर आपको मिलेगा C H three C L. तो ये किसका हो गया? मोनोहैलोएल्केन, मोनोहैलोएल्केन। ऐसा क्यों? क्योंकि स्टूडेंट इसमें केवल एक आपका हैलोजन तत्व जुड़ा हुआ है और एक हाइड्रोजन निकला है। इसके बाद इसमें से यदि, इसमें से यदि मैं दो हाइड्रोजन निकाल दूं, कितने हाइड्रोजन, माइनस दो जोड़ हटा दूं और दो क्लोरीन जोड़ दूं, तो ये हो जाएगा सी एच आपका हो जाएगा स्टूडेंट टू और यहां पे सी एल टू हो जाएगा, यानी यहां पर डाई हो गया। इसके बाद इसी में से, इसी में से आपको यहां से तीन हाइड्रोजन निकाल दूं, है ना, और तीन क्लोरीन क्या कर दूं, जोड़ दूं, तब क्या होगा स्टूडेंट, तो यहां पर बन जाएगा C H C L three, इसका नाम है क्लोरोफॉर्म। तो ये क्या हो गया, ट्राई हेलो एल्केन, मतलब तीन एल्किल समूह जुड़ा, ओ सॉरी तीन यहां पर हेलोजन तत्व जुड़ा है। अब इसमें से डायरेक्ट चारों हटा दिया जाए, मतलब चार हाइड्रोजन पूरा माइनस कर दो और चार क्लोरीन जोड़ दो, तो C C L four carbon tetrachloride, ये आपका हो गया टेट्राहेलोएल्केन, इसका नाम है कार्बन टेट्राक्लोराइड। तो चीजें समझ गए होंगे कि जब आपका एक हेलोजन तत्व जुड़ा रहता है उसे मोनोहेलोएल्केन कहते हैं, जब दो हेलोजन तत्व जुड़ा रहता है उसे डाई हेलोएल्केन कहते हैं, और जब तीन हेलोजन तत्व जुड़ा होता है उसे ट्राई हेलोएल्केन कहते हैं, और जब चार हेलोजन तत्व जुड़ा होता है तो टेट्रा हेलोएल्केन कहलाता है। तो हैलोएल्केन कैसे बनता है? हैलो एल्केन समूह में हाइड्रोजन परमाणु को विस्थापित करके जब हम एल, क्या जोड़ते हैं स्टूडेंट, हैलोजन तत्वों को जोड़ देते हैं तो एक प्रकार का यौगिक प्राप्त होता है जिसे हम क्या कहते हैं, हैलो एल्केन कहते हैं। क्लियर, इतना क्लियर हो गया। और जब एक सिंगल हो तो मोनो हैलो एल्केन, दो हो तो डाई, तीन हो तो ट्राई, चार हो तो टेट्रा। इतना आप लोगों से क्लियर हो जाना चाहिए। अब इसके आगे इसका आता है नामकरण, है ना। तो नामकरण भी थोड़ा सा, जैसे आईयूपीएसी नामनक्लेचर भी आप पढ़े होंगे और एक सामान्य पद्धति में भी नामकरण पढ़े होंगे। तो नामकरण और समाव्यक्ता अगले वीडियो में मैं आपको दूंगा। ये आपका आज रूपरेखा था, इस चैप्टर में क्या-क्या पढ़ना है। तो इस चैप्टर में मुख्य रूप से आपने देख लिया, समझ ही लिया स्टूडेंट कि आप लोगों को हैलोएल्केन, हैलोएरीन और विभिन्न प्रकार के जो कार्बनिक यौगिक जैसे DDT, benzene hexachloride, carbon tetrachloride, ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं, फ्रियान है, तो इन टॉपिक्स पर चर्चा करेंगे और सारे वीडियो आपको मिलेंगे, ठीक है ना। तो आप लोग विधिवत तैयारी करते रहें, आपको organic Chemistry के सारे वीडियो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, ठीक है।
और यदि नोट्स लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट कर सकते हैं। वहाँ पर थोड़ा सा लो प्राइस रहेगा, प्राइस लिया जाएगा आपसे तभी नोट्स दिया जाएगा, अंततः वीडियो आपको फ्री में मिलते हैं, आप बेहतरीन पढ़ाई करते रहें। नोट्स यदि आपको लेना है तो कुछ ना कुछ छो-, छोटा सा चार्ज देना पड़ेगा। तो यदि ये वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर, कर देना, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट ही हमारे लिए एक मोटिवेशन का है ना एक रास्ता होता है, हमारे लिए एक सोर्स होता है। तो चलते हैं स्टूडेंट, इजाजत दीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।